हर व्यक्ति सुख की कामना रखता है, सुख चाहता है, दुख नहीं चाहता है। पर जिसको हम सुख कहते हैं वह भी कालांतर में दुख में परिवर्तित हो जाता है। हमको सुख दुख का पता नहीं है, इसलिए हम दुखी होते हैं। जो सुख दुख में बदल जाता हो वो सुख नहीं है। संसार को हम देखते हैं, संसार को हम प्राप्त करना चाहते हैं, और संसार हमको कभी भी प्राप्त नहीं होगा। संसार हमको कभी भी प्राप्त नहीं हो सकता है, क्योंकि संसार से हमको न जातीय एकता है न स्वरूप की एकता है। जिससे जातीय स्वरूप की एकता नहीं हो वो हमको कभी भी प्राप्त नहीं हो सकती है। संसार की प्रतीति होती है, प्राप्ति नहीं होती है। संसार हमको दिखाई देता है सब कुछ। इस प्रकार से आपने देखा होगा टीवी में नाना प्रकार के फल दिखाई दे रहे हैं, यानी क्या-क्या चीज़ दिखाई देती है, वो वो खाली देखने मात्र के लिए है, आपको प्राप्त नहीं हो सकती। इसी प्रकार से संसार जो दिखाई दे रहा है वो आपको प्राप्त नहीं होगा, शरीर को प्राप्त होगा, और शरीर आपका स्वरूप नहीं है। बस यही दुख का कारण है, इसी का नाम अज्ञानता है। संतजन उसी का बोध कराते हैं कि जिसकी तुम कामना करते हो, जिसकी तुम चाहना करते हो, वो तुम्हारे को कभी प्राप्त नहीं हुआ। जब ये बोध हो जाता है तो वो निश्चिंत, यही ज्ञान है कि संसार की, क्योंकि संसार की होती है हमको इच्छा वासना चाहना होती है संसार की, मोह ममता आसक्ति भी संसार की होती है, पर बात यह कि ये होती है अज्ञानवश। जब विवेकी साधक को ये चीज़ मालूम पड़ जाएगी कि ये हमको प्राप्त होने वाली चीज़ नहीं है, तो इनकी आशा छोड़ देगा, आशा को छोड़ के इनसे निराश हो जाएगा। जिस चीज़ की आशा ना हो उससे विवेकवान पुरुष निराश हो जाते हैं, सभी प्रकार की उसकी चाहना का त्याग कर देते हैं, वो अपने आप में ही शांत हो जाते हैं। क्योंकि इंद्रिय गोचर जो भी वस्तु हैं वो आपको कभी भी प्राप्त नहीं होंगी, शरीर की वस्तु शरीर को प्राप्त होंगे। तो इस प्रकार से हमको चाहिए कि जितनी भी इच्छा वासना चाहना है हमसे भिन्न की है, आपसे भिन्न आपको कुछ भी प्राप्त होने वाला नहीं है। और जो प्राप्त होने वाला जो आपको पहले से प्राप्त है, जो प्राप्त हो सकता है वो आपको पहले से ही प्राप्त है, पर उसका हमको पता नहीं है।
हम संसार जो दिखाई दे रहा है बस इसको चाहते कि हमको प्राप्त हो जाए, वो कभी प्राप्त होगा नहीं, इसीलिए व्यक्ति दुखी है। तो संतों के पास जाता है, संत महात्मा ये बताते हैं कि भाई आप जो प्राप्त करना चाहते हैं वो आपको पहले से प्राप्त है, इसलिए उसमें संतोष कीजिए। और जो अपने से भिन्न आप कुछ और प्राप्त करना चाहते हैं वो कभी भी प्राप्त नहीं होगा, इसलिए उससे आप विराम हो जाइए, उससे विराम ले लीजिए। इसका नाम है वैराग्य। क्योंकि राग के द्वारा हम दुखी हैं, सभी व्यक्ति राग के द्वारा ही दुखी होता है। राग का त्याग करके हम वैराग को यदि धारण कर लें, सबकी इच्छा वासना चाहना का त्याग कर दें, हम सदैव सुखी होंगे। तो मानसिक और भौतिक दोनों प्रकार से हम दुखी हैं। मानसिक रूप से हम दुखी हैं तो मन के अंदर नाना प्रकार की हमने कल्पनाएं कर रखी हैं, ईश्वर ब्रह्म परमात्मा देवी देवताओं का भूत लगा रखा है, ये हमको प्राप्त होंगे, कभी हमको सुख पहुंचाएंगे। वो मिथ्या है, झूठ है। झूठ का हमने सत्य समझ लिया है। जो संसार दिखाई देता है ये भी हमको कभी सुख नहीं पहुंचा सकता। जो चीज आप सुख समझते हैं वो सुख आपको कभी नहीं मिलेगा। ये सुख की कामना का त्याग कर दें। सुख की कामना का त्याग करने से आप सुखी हो सकते हैं। क्योंकि सुख संसार का शरीर को मिलेगा, आपको नहीं मिल सकता। जो चीज आपको नहीं मिल सकती वो आपको, तो बाहर से आपको न सुख मिल सकता है न दुख। आप सुख और दुख दोनों की जनैया हैं। सुख को भी जानते हैं, दुख को भी जानते हैं, पर दोनों को जानने वाला दोनों से अलग होता है। आप सुख से भी अलग हैं, दुख से भी अलग हैं। सुख की प्रतीति करते हैं, दुख की भी प्रतीति करते हैं, पर ये आपका स्वरूप नहीं है। और जो आपका स्वरूप नहीं हो वो आपको कभी भी प्राप्त नहीं होगा। जो कभी भी प्राप्त ना हो सके उससे वैराग्य लेने में ही भला है, उससे उपराम हो जाने में अच्छा है। तो हमारी जब उससे उपराम हो जाते हैं, इच्छा वासना चाहना हमारी सब खत्म हो जाती है, सभी वासनाओं का अंत होकर के हम अपने आप में ही शांत रहते हैं, वही परम शांति, और वो ही आपको मिल सकता है। जो चीज़ प्राप्त नहीं हो सकती वो उसकी आशा का त्याग कर देना चाहिए। जो कभी प्राप्त नहीं हो, संसार कभी प्राप्त नहीं होगा, इसलिए उसकी आशा का त्याग कर देना चाहिए। उसको ही संतों ने वैराग कहा है, और बिना वैराग्य के कोई सुखी नहीं हो सकता है। इसलिए संत महात्मा वैराग का उपदेश देते हैं। संसार का राग त्याग करके वैराग को ग्रहण करके हम सदैव अपने आप में, वही अपना घर है, उस अपने आप में स्थित होकर के हम सदैव स्वतंत्रता स्वाधीनता प्राप्त करें। स्वतंत्रता स्वाधीनता क्या है? सभी प्रकार की इच्छा वासना चाहनाओं से रहित हो जाएं, संसार की गुलामी से रहित हो जाएं, ये स्वतंत्रता है। मानसिक और भौतिक दोनों प्रकार से स्वतंत्रता प्राप्त करके आप सदैव सुखी हो सकते हैं, पर वो हम नहीं कर पाते, इसलिए हम सदैव दुखी हैं। और उस दुख का त्याग करने के लिए हमको स्वतंत्र होना ही चाहिए। तो ऐसा संत महात्मा उपदेश देते हैं। वही मैं संतों की कही हुई बात कोई मैं कह रहा हूँ। बोलिए श्री सदगुरुदेव की जय।